नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आनंद प्रकाश है और विगत 11 वर्षों से मैं मुखर्जी नगर में, राजेंद्र प्लेस में, पटना, इलाहाबाद, लगभग संपूर्ण जितने भी प्रमुख केंद्र हैं वहाँ पे अध्ययन अध्यापन के कार्य में लगा हुआ हूँ और इस तरीके से सैकड़ों विद्यार्थियों की सफलता का एक मार्गदर्शक भी रहा, एक गवाह भी रहा। तो उस संदर्भ में आज मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी वो प्राथमिक चीज़ें होती हैं जो हमारे सिलेक्शन के लिए जिम्मेदार होती हैं और हमें कौन से पैरामीटर्स चुनने चाहिए उसके बारे में डिस्कस करूंगा। और ख़ास करके ऑप्शनल के संदर्भ में मैं डिस्कस करूंगा कि ऑप्शनल की क्या भूमिका है, वैकल्पिक विषयों की क्या भूमिका है, इस संदर्भ में डिस्कस करूंगा। तो आज का मेरा महत्वपूर्ण विषय है और वो है राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, जिसको कि हम PSIR के नाम से भी जानते हैं। हमारी विषय वस्तु बाइलिंगुअल रहेगी और वो इसलिए क्योंकि जैसा कि आपको विगत वर्षों में आए प्रश्न पत्रों को देख के ये अंदाज़ा लग ही गया होगा कि बाइलिंगुअल विषयों को अगर हम समझदारी से देखें तो इसका एक अलग महत्व होता है। जैसे आजकल आपने टॉपर्स की बहुत सारी वीडियो देखी होंगी और कहा भी जाता है कि बाइलिंगुअल समझ रखने वाला व्यक्ति भारत में ज़्यादा सफल होता है, क्योंकि आपकी जॉब का नेचर भी वही है। अब अब जैसे अगर आप प्रशासनिक सेवाओं में जाओगे तो वहाँ आपके कार्य करने की जो व्यवस्था होगी वो मुख्यतः हिंदी माध्यम में होगी और सिविल सेवाएं एकेडमिक से बिल्कुल अलग होती हैं। एकेडमिक के संदर्भों को अगर हम देखें तो एकेडमिक्स में हमारे सामने ये होता है कि हमें परीक्षक को खुश करना होता है, लेकिन अगर सिविल सेवाओं की अगर मांग को देखें तो सिविल सेवाएं कहीं ना कहीं जनता से हमारे जुड़ाव को स्पष्ट करती है। सरकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाने के एक ब्रिज के रूप में आप काम करोगे, एक, एक माध्यम के रूप में आप काम करोगे, तो आपको जरूर ही हिंदी के साथ ही साथ अंग्रेजी पे भी पकड़ होनी चाहिए। तो मैं अपने सभी विद्यार्थियों को ये महत्वपूर्ण एक संदेश देना चाहूँगा कि आपका माध्यम चाहे इंग्लिश हो, चाहे आपका माध्यम हिंदी हो, लेकिन कोशिश करें कि दोनों ही भाषाओं के ऊपर बराबर पकड़ बनाएं, क्योंकि हमारी जॉब का नेचर कुछ ऐसा है, भारत की आवश्यकताएं कुछ ऐसी हैं, सरकार की अपेक्षाएं कुछ ऐसी हैं, आम जनता की ज़रूरतें कुछ ऐसी हैं कि सिविल सेवकों को दोनों भाषाओं में पारंगत होना पड़ेगा। तो ये हमारा सेशन भी बाइलिंगुअल ही रहेगा। आज हम राजनीति विज्ञान के ऊपर डिस्कस करेंगे और उसके संभावनाओं के ऊपर, उसके सिलेबस के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो let's move further and we will discuss in this entire session in bilingual medium So here is political science syllabus which is known as PSIR। हम इसको PSIR के नाम से भी जानते हैं, political science and international relation. हालांकि इसके बारे में बहुत तरीके की अफवाहें भी हैं कि ये सिलेबस थोड़ा लेंदी हो जाता है, लेकिन अगर आप बारीक से देखो तो इसमें सिलेबस में बहुत सारे ऐसे पक्ष हैं जो कि जीएस में भी उपयोगी हैं। देखो, आज के समय में सबसे बड़ा सवाल ये है कि आपको सिलेक्शन किन आधार पर लेना है। हमारा मुख्य मुद्दा है कि सिलेक्शन को हम कैसे आसानी से और स्मार्ट स्टडी के थ्रू पूरा कर पाए। तो सवाल ये है कि स्मार्ट स्टडी है क्या? कम समय में अगर हम अधिक उत्पादकता दे पाएँ तो हमारे लिए यही सिलेक्शन का सबसे बड़ा नजरिया होगा। Nowadays optional subject is very very important and if you are not knowing your optional subject then you will not be eligible for the selection. बहुत क्लियर सी बात है कि अगर आपको ऑप्शनल के ऊपर पकड़ नहीं है, क्योंकि यहीं पे आप लीड लोगे। और वैकल्पिक विषय, देखो जीएस में क्या होता है कि लगभग लगभग सब लोग समान अंक पाते हैं, थोड़ा 19-20 का अंतर हो सकता है, बट ऑप्शनल में सीधे सीधे अगर आपकी पकड़ है तो आप सीधे सीधे, अगर मैं पकड़ की बात करूं तो आप सीधे सीधे कम से कम 60% से लेके और 70% तक अंक पा सकते हो ऑप्शनल में। लेकिन अगर मैं जीएस की बात करूं तो वहां पे एक लिमिटेड स्कोर होता है। जैसे आप यूपीएससी का ही पेपर देख लो, बीपीएससी का ही पेपर देख लो। हालांकि हमारे सामने एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये है कि ऑप्शनल किस आधार पे चुने। तो अगर मैं पहला आपको पैरामीटर बताऊं तो मैं आपको एक खा, खाली पेज में समझा देता हूं कि आ, हमारे सामने आ, क्या रहेगा ये। तो इसको अगर मैं आपसे डिस्कस करूं तो सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि ऑप्शनल एक शॉर्ट तरीके से देखते हैं कि ऑप्शनल कैसे चुने, how to choose optional, इसको कैसे चुने। तो इसके कुछ बहुत क्लियर से पैरामीटर हैं, मैं बहुत ब्रीफली बताऊंगा क्योंकि हमारा ये पूरा सेशन POLITICAL SCIENCE से रिलेटेड है। लेकिन मैं एक ब्रीफली बात आपको बताऊं तो पहली चीज़ तो होती है इंटरेस्ट, आपकी रुचि है या नहीं है। अब रुचि समझने का मतलब ये है कि सब्जेक्ट कितना गतिशील है। जनरली लोग क्या करते हैं कि ऑप्शनल लेते समय इस बात की गलती कर देते हैं कि वो ऑप्शनल लेते समय ये सोचते हैं कि जो ऑप्शनल है, वैकल्पिक विषय है, वो स्कोरिंग कितना है। स्कोरिंग से ज़्यादा ज़रूरी है आपको ये तय करना कि इसमें आपका इंटरेस्ट कितना है। अगर इंटरेस्ट की बात अगर आप देखोगे तो इंटरेस्ट होगा तो ज़रूर उसके बारे में आप एक्स्ट्रा जानकारी इकट्ठा करोगे। अब इंटरेस्ट होने के लिए ये ज़रूरी है कि विषय थोड़ा डायनामिक हो। जैसे फॉर एग्जांपल कि अगर हम आज की डेट में देखें, अगर हम आज की डेट में देखें तो जैसे कृषक आंदोलन हो रहे हैं, आपसे अगर ये सवाल अगर एग्जाम में पूछा जाए, अगर कृषक आंदोलन के मसलों को, या जैसे आजकल अभी-अभी 2021 में बेरोजगारी का मुद्दा बड़ा ही महत्वपूर्ण तरीके से उभरा है छात्रों की नज़र में, या अगर आप देखो तो इन मुद्दों को क्या आप अपने आंसर में सम्मिलित कर सकते हो। जैसे ही अगर आपके अंदर ये एबिलिटी आ रही है तो आपका इंटरेस्ट खुद ही जन्म लेने लगेगा। अगर आप दिन रात उन मसलों को अपने जो सिलेबस है अगर डायनामिक इश्यूज को जोड़ पाओगे तो अपने आप ये समझ में आपको आने लगेगा, ठीक है। You will be getting easier your syllabus when you know कि हाउ टू क्रिएट इंटरेस्ट। तो अगर आपका सिलेबस अगर डायनामिक इश्यूज से जुड़ रहा है तो अपने आप आपकी रुचि बढ़ती जाएगी। तो इंटरेस्ट को पहला पैरामीटर माने, इंटरेस्ट को पहला पैरामीटर मानेंगे और इसमें यह तय करेंगे कि इंटरेस्ट को इंश्योर करें। दूसरी जो बात है हमारी, और वो है कि जीएस के संदर्भ में सिलेबस की उपयोगिता क्या है। सवाल ये है कि आजकल जितनी भी राज्य प्रशासनिक सेवाएं हैं या जो हमारी यूपीएससी है, वह लगभग लगभग इस तरीके का सिलेबस बना रही है कि जीएस एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करेगा। तो अगर आपका ऑप्शनल जीएस में उपयोगी हो पाए तो यह भी एक बड़ा फैक्टर होगा। तो इस बात को जरूर इंश्योर करें कि आपका जो भी ऑप्शनल है क्या वो जीएस के लिए उपयोगी है, क्योंकि आज के समय में स्मार्ट स्टडी किसे कहते हैं, कम समय में अधिक उत्पादकता को दे पाना। तो जरूर हम यहाँ पे ये ट्राई करेंगे कि जीएस के पर्सपेक्टिव से क्या बन पा रहा है, ठीक है। तो first you have to ensure this interest, second thing is what is the what is the role of your optional subject in the terms of GS, ठीक है। तीसरी बात यह है कि कई लोग कहते हैं कि अगर एकेडमिक बैकग्राउंड हो तो अच्छा है, न भी हो तो भी कोई बाध्यता नहीं है, क्योंकि एकेडमिक बैकग्राउंड होगा तो ठीक होगा और नहीं भी होगा तो ठीक होगा, क्योंकि सिविल सेवाओं में एकेडमिक बैकग्राउंड का कोई मतलब खास नहीं होता है। मैं क्विकली डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि हमें political science के सिलेबस तक आना है। चौथा जो मुद्दा है कि क्या ये स्कोरिंग है कि नहीं है, आपका विषय स्कोरिंग है कि नहीं है, क्योंकि अगर इसमें उच्च अंक ही ना आ पाए तो फिर उसका कोई मतलब ही नहीं होगा। तो हम यहाँ पे स्कोरिंग सब्जेक्ट को देखेंगे। इन सारे पैरामीटर्स पे ये मैंने एक ब्रीफ आपको बता दिया। This is the brief how to choose optional. So first one is interest, second one is GS, second third one is academic background and fourth one is scoring. These are the parameters. ये चार आपको संदर्भ दिखाई दे रहे हैं। तो अगर मैं आपसे कहूं कि इनमें इन सब में कौन सा ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो आपको सीधे सीधे कुछ नहीं करना है, सीधे सीधे आपको यहाँ से क्या करना होगा, इंटरेस्ट को प्राथमिकता दे, ठीक है। अगर आपका इंटरेस्ट है तो महत्वपूर्ण संदर्भ आपको समझ में आएंगे, चीज़ों को जोड़ पाओगे, और इंटरेस्ट तभी बनेगा जब चीज़ें डायनामिक होंगी। तो उन पैरामीटर्स पे अगर मैं आपसे कहूँ तो वर्तमान समय में political science and international relation एक बहुत ही तगड़े विकल्प के रूप में उभरा है। What we have seen nowadays, जैसा मैंने आपसे कहा था कि ये सेशन थोड़ा बाइलिंगुअल रहेगा, तो जनरली मैं बाइलिंगुअल पे ज़्यादा बल देता हूँ, हालांकि सेपरेट सेशंस भी चलते हैं, लेकिन बाइलिंगुअल का महत्व इसलिए है कि if you are not getting properly any terminology in Hindi और इंग्लिश, सो अगर आपको दोनों आता रहेगा ना, if you if you are both, if you are aware in both languages, तो easy to decode the question. तो यहाँ पे हम वही कोशिश कर रहे हैं। तो मान लो अगर मैं PSIR को इस पैरामीटर पे कसूं तो इंटरेस्ट बड़ा जमता है। क्यों? क्योंकि आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध पढ़ने पड़ते हैं PSIR के सिलेबस में। अगर आप मैं एक ब्रीफ सिनॉप्सिस दूं तो आईआर का सिलेबस आ जाता है, भारत का संविधान आ जाता है इसमें, भारत की राजनीतिक व्यवस्था आ जाती है, पॉलिटिकल सिस्टम आ जाता है, और आजकल लगभग हर सिलेबस में एथिक्स का रोल बढ़ता जा रहा है ना, नीति शास्त्र का रोल बढ़ता जा रहा है, तो ये भी इस सिलेबस में आ जाता है। लगभग लगभग हम, हम अगर देखें तो एक बड़ा जीएस का सिलेबस ये कवर करता है और वर्तमान घटनाक्रम की सभी स्थितियों को समाहित कर लेता है। तो in terms of interest, political science is very dynamic syllabus, very useful syllabus in terms of recent activities, international relation, constitutional framework and political system of India and ethical concerns which are nowadays very very important. तो मैं उसी को हिंदी इंग्लिश में ट्रांसलेट कर रहा हूँ। तो जब क्योंकि इसमें दोनों बच्चों की भलाई हो पाए, हम दोनों मीडियम को संभाल के चलें, और आपको सीखना भी चाहिए। जिन लोगों को अगर इंग्लिश नहीं आती है तो वो भी मेरे साथ इस बात का आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आप कुछ ही दिनों में एकदम पारंगत हो जाओगे, दोनों भाषाओं पे आपकी पकड़ बढ़ जाएगी और अंक प्राप्त करने में आप एकदम अग्रसर हो जाओगे, ठीक है। दूसरी बात यह है कि जीएस में उपयोगिता क्या है। जीएस के अगर आप सिलेबस को देखें तो आईआर एक अलग सेगमेंट के रूप में आता है। अगर आप बीपीएससी में देखें तो आईआर अगर आप देखेंगे तो सीधे सीधे पेपर टू का हिस्सा है, संविधान पेपर टू का हिस्सा है। अगर आप देखेंगे पॉलिटिकल सिस्टम, ये भी पेपर टू का हिस्सा है। एथिक्स आता नहीं बीपीएससी में। अब जरा चलते हैं यूपीपीएससी में और यूपीएससी में। यूपीएससी में आईआर, कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटिकल सिस्टम, ये सब कुछ पेपर टू के हिस्से हैं। ये इसमें PSIR में मॉडर्न इंडिया भी आता है। मॉडर्न इंडिया का सिलेबस जो है पेपर वन का हिस्सा है, कहाँ पे बीपीएससी में भी और यूपीएससी में भी ये पेपर वन का हिस्सा है। और अगर आप थोड़ा सिलेबस और भी देखोगे तो यूपीपीसीएस और ये जो PSIR का सिलेबस है, तो अगर यूपी पीसीएस के नज़रिए से देखें तो लगभग वहाँ भी यूपीएससी के पैटर्न को फॉलो किया गया है। जैसे वहाँ भी paper one, paper two, paper three, paper four है और बीपीएससी में अभी केवल पेपर वन और पेपर टू ही होते हैं। हालांकि इन पेपरों के नंबर से बच्चे भ्रमित हो जाते हैं कि बीपीएससी का सिलेबस छोटा है, लेकिन अगर आप लमसम देखोगे, वर्ड लिमिट की अगर मैं बात करूं तो वर्ड लिमिट लगभग लगभग उतना ही लिखना है और लगभग सारे विषय उसमें सम्मिलित हो रहे हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे वो ज्योग्राफी हो, चाहे वो इंटरनेशनल रिलेशन हो, चाहे वो भारत की राजनीतिक व्यवस्था या संविधान हो, तो लगभग लगभग सारे विषय सम्मिलित हो रहे हैं। तो अब मैं इसका एक निष्कर्ष आपको बता रहा हूं, I am giving you conclusion कि आज की डेट में यूपीएससी ने हाल ही के वर्षों में एक अपनी बैठकें की राज्य के लोक सेवा आयोगों के अध्यक्षों के साथ, और उन्होंने ये तय किया कि जो IAS पीसीएस की स्टेटस में अंतर आता जा रहा है, क्योंकि अगर IAS बहुत अधिक गुणवत्ता युक्त हो गए और पीसीएस अगर उन्हीं तथ्यात्मक ज्ञान को लेकर चलते रहे तो एडमिनिस्ट्रेशन में काम ही नहीं हो पाएगा। तो अगर हम दोनों सेवाओं की बराबरी का स्तर बनाएंगे, अगर हम केंद्रीय सेवाओं और राज्य सेवाओं को अगर बराबरी के स्तर पर लेके चलेंगे तो आउटपुट ज़्यादा निकलेगा। तो इसलिए अगर आपने देखा होगा कि लगातार राज्य लोक सेवा आयोगों में भी परिवर्तन हो रहा है, खास करके हाल ही में यूपी में हुआ परिवर्तन आप देख ही रहे हो, 2018 में पहली बार परिवर्तन हुआ और रिजल्ट्स भी उन्हीं के आ रहे हैं। अगर आप बीपीएससी का रिजल्ट देखो, अगर आप यूपी पीसीएस का रिजल्ट देखो, उन बच्चों की संभावना ज़्यादा बढ़ रही है जो यूपीएससी के सिलेबस को कवर कर रहे हैं। तो हम एक तरीके का एक ऐसा मॉड्यूल क्यों ना विकसित कर लें, एक क्यों ना एक ऐसा जनरलाइज्ड अप्रोच विकसित कर लें कि हम एक तीर से कई निशाने करें। तो हमें आज की संदर्भ में स्मार्ट बनना होगा। We have to ensure smartness for the selection. Days are gone. Initially we prepared like as separate exams, separate strategies, but nowadays all the public service commissions and UPSC sitting together and they decided uniformity of the syllabus. So that's why हमें ये तय करना है कि ऑप्शनल ऐसा हो जो थोड़ा इंटरेस्ट क्रिएट करे, जो जीएस के लिए उपयोगी हो, ताकि एक तीर से कई निशाने हो पाए। समय सबके पास एक ही बराबर होता है, कोई उन 24 घंटों का सर्वोत्तम उपयोग करके टॉपर बन जाता है और कोई आउट ऑफ द लिस्ट हो जाता है। तो हमें ये इंश्योर करना होगा कि अपने समय का बेहतरीन उपयोग कर पाए। ठीक है, ज्ञान आपको सेलेक्ट नहीं कराएगा, ये बात हमेशा याद रखना। आपकी नॉलेज नहीं सेलेक्ट कराएगी, आप अपने ज्ञान का अधिकतम उपयोग कितना बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से कर सकते हो, ये आपकी सिलेक्शन का आधार बनेगा। और ये मैं इस दावे के साथ कह रहा हूं कि अभी तक पचास हजार से अधिक विद्यार्थियों को पढ़ाने का अनुभव है, लगभग सैकड़ों सिलेक्शन देखने का अनुभव है, उनको मार्गदर्शन देने का अनुभव है। तो उस आधार पे मैं आपको कह सकता हूं इस दावे के साथ कि ज्ञान से अधिक आपका कार्य करने की प्रणाली, मार्गदर्शन और उसका निष्पादन, it means that your strategy, your execution, your guidance are more superior than your knowledge base. हमेशा याद रखना, हम किताबों के पीछे भागते रहते हैं, हम नोट्स के पीछे भागते रहते हैं, हम विभिन्न संस्थानों के पीछे भागते हैं, लेकिन कभी हमने ये पैरामीटर्स पे टेस्ट नहीं किया अपने को, है ना। तो स्मार्ट का मतलब ये है, स्मार्ट का मतलब ये है कि क्या हम उचित समय में उचित रणनीति बना के अधिक अंक पालें। इसलिए आपने देखा होगा कि आईआईटी के बच्चे, आईआईएम के बच्चे तेजी से रिजल्ट को निकाल लेते हैं, हालांकि उन्होंने कभी हिस्ट्री नहीं पढ़ी, हालांकि उन्होंने कभी political science नहीं पढ़ा, हालांकि उन्होंने कभी ज्योग्राफी नहीं पढ़ी, लेकिन जब वो सिविल सेवाओं की तैयारी करने आते हैं तो बहुत प्रोफेशनल तरीके से रैंक होल्डर बन जाते हैं। और कई लोग जो दसियों साल से पढ़ रहे हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, वो अंक नहीं पा पाते हैं। तो ये मुद्दा ज्ञान का नहीं है। आज भी आप उनसे पूछोगे कि ज्ञानी कौन है, तो ज्ञानी तो वही है जो पिछले दस साल से तैयारी कर रहा है उसकी, लेकिन उनके अंदर ज्ञान कम होते हुए उन्होंने आउटपुट कैसे दे दिया, इसका मतलब कि वो एग्जाम की नीड को समझ गए। तो आप एक इंटरेस्ट के लिए जनरली आप एक बैठो अपने घर पे और दो चार दिन वक्त लो, देखो कि मुझे इसमें इंटरेस्ट आ रहा है कि नहीं, क्या ये वर्तमान घटनाक्रम से जुड़ पा रहा है, डेली डेली न्यूज आती रहती है, क्या आप उन घटनाओं को रिलेट कर सकते हो, क्या उनके दिमाग में अपने ताना बाना बुन सकते हो। Do you ensure this entire activities into your brain? Are your syllabuses interesting with the current dynamic situation? So this is the million dollar question. You have to think about it before opting your optional. ठीक है, एकेडमिक बैकग्राउंड बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन अगर है तो ठीक ही है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। कई बार तो एकेडमिक बैकग्राउंड होते हुए भी पीएचडी स्कॉलर उसमें स्कोर नहीं कर पाता है और एक सामान्य ग्रेजुएट स्कोर कर लेता है। तो ये सारा खेल ज्ञान का नहीं है, हालांकि अगर बैकग्राउंड है तो ठीक है। और जहां तक स्कोरिंग की बात है तो इसको ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि आयोग लगातार इस स्कोरिंग मॉड्यूल को चेंज करता रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूं कि विगत वर्षों में अगर देखा जाए पहले की दिनों में तो कुछ ऑप्शनल थोड़े ज़्यादा नंबर देते थे, वर्तमान समय में कुछ ट्रेंड बदले हुए हैं, तो हमें इस ट्रेंड का ख्याल रखना पड़ता है। हालांकि ये भी उतना ज़्यादा दमदार नहीं है कि स्कोरिंग तो हर उस सब्जेक्ट में होगी जिसमें आपकी समझ है, जो जीएस से मिलता जुलता है। तो इन दो पैरामीटर्स को आप जरूर ध्यान दें, हालांकि दो भी महत्वपूर्ण है लेकिन इसको आप छोड़ सकते हो, ठीक है। अब आओ सीधे चलते हैं अपने सिलेबस के ऊपर और जरा देखते हैं कि क्या इन पैरामीटर्स के ऊपर हमारा सिलेबस कारगर है, क्या हमारा सिलेबस आ, काम कर पा रहा है क्या। तो इसको थोड़ा सा हम देखते हैं, ठीक है।
तो अब ये हमारे सामने political science and international relation का uh, जो सिलेबस है, this is the syllabus of political science and science and international relation. This is the first part, part A. ये जो हमारा हिस्सा दिख रहा है पार्ट ए वाला, इसको हम थोड़ा सा देखते हैं और समझते हैं और थोड़ा सा उसी पैरामीटर्स पे समझने की कोशिश करते हैं। जैसे यहाँ पे लिख रहा है कि राजनीतिक सिद्धांत। अब जनरली हम क्या करते हैं, जनरली हम क्या करते हैं कि जब हम आ, ये पढ़ते हैं, पॉलिटिकल थियरीज पढ़ते हैं या पॉलिटिकल थॉट पढ़ते हैं, जैसे मान लो कि हमने मनु के थॉट पढ़े, हमने कौटिल्य के थॉट पढ़े, या ये जितने भी फिलोसफर्स हैं पुराने वाले, J S Mill, T H Green, Hegel, Marx, Lenin, Mao Tse Tung, अगर आप देखोगे दोनों के सिलेबस को मिला के देखोगे, आप, आपके लिए एक आसान तरीका, आसान तरीका क्या होगा कि you have to compare कि भाई यूपीएससी के सिलेबस में क्या दिया है। अब ये तो मैंने एक जनरल आपके रिप्रेजेंटेशन के लिए बता दिया, लेकिन जब हम वास्तव में कोर्स को पढ़ेंगे तो हम एक ऐसा एक मॉडल विकसित करेंगे कि जिसमें यूपीएससी का भी हमारा उद्देश्य पूरा हो पाए, राज्य लोक सेवा आयोगों के भी उद्देश्य हो पाए, चाहे आप बीपीएससी में बैठ रहे हो, चाहे यूपीपीसीएस के एग्जाम को दे रहे हो, चाहे आप किसी भी एग्जाम को दे रहे हो, ये मॉड्यूल नहीं चेंज होने वाला। जैसा अगर मैं कहूँ आपसे कि अगर यहाँ पे मान लो टी एच ग्रीन का थे, ये एक थिंकर है, या हीगेल है, या मार्क्स है, अगर कार्ल मार्क्स बीपीएससी में पूछे जाएंगे तो भी उनका विचारधारा वही रहेगा, यूपीएससी में पूछे जाएंगे तो भी वही विचारधारा रहेगी, और अगर ये यूपीपीसीएस में पूछे जाएंगे तो भी विचारधारा वही रहेगी। What I am trying to say कि uniformity at least in the syllabus of UPSC, BPSC and UPPCS, UPPCS. So at least you have to check the syllabus. नहीं होता है ना कि सांच को आंच क्या, तो मैं आपसे एक विनम्र निवेदन करूंगा, this is sincere request from my side, just you have to check syllabus of, और मैं तो बताता ही रहूंगा जैसे ही हम कोर्स स्टार्ट करेंगे तो मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं कि आपको भारत में उपलब्ध जो सर्वोत्तम कंटेंट है वो मिलेगा, और इस बात की एश्योरेंस है कि आप जैसे ही मेरे से जुड़ोगे तो 60 टू 70% नंबर गारंटीड, दावा इस बात का है कि आपको ये मिलेगा जो आपका हक है, ठीक है। और ये मैं बहुत अनुभव से कह रहा हूं और ये बहुत दावे से कह रहा हूं, और इसीलिए मैंने कहा कि एक बार जब आप खुद चेक करोगे तो ये देखोगे, मैं तो बताऊंगा ही सिलेबस में कि यूपीएससी, बीपीएससी और यूपीपीसीएस का अगर आप सिलेबस देखोगे तो लमसम एक दिखाई दे रहा है। बस आपको करना क्या है कि कुछ चीजें अगर अधिक हैं या कम हैं तो उसको साइड में नोट्स बना लेना है, ठीक है।
उसकी कॉमन फैक्टर्स के लिए नोट्स वही रहेंगे। अब मैंने कहा कि इनमें यूनिफॉर्मिटी क्यों बनाई गई है, क्योंकि आयोग ने तय किया है कि आईएएस और पीसीएस की सेवाएं, क्योंकि दोनों सिविल सेवाएं हैं, both are civil services, so there is a uniformity needed. Because अगर मान लो केंद्र सरकार कोई नियम लगा रही है और अगर उसको देखा जाए तो ग्राउंड रियलिटी पे एक जिले में एक आईएएस भी काम करता है, एक पीसीएस भी काम करता है और दोनों सिविल सेवाओं से जुड़े हुए हैं, और कहीं ना कहीं भले ही वो केंद्रीय सेवाएं हैं लेकिन बिना आईएएस पीसीएस अधिकारियों की ट्यूनिंग के कोई आउटपुट मिल ही नहीं सकता। तो सवाल ये है कि आयोग ने ये सोचा, खास करके संघ लोक सेवा आयोग ने, कि अगर आईएएस बहुत ज़्यादा अगर योग्य हो जाएंगे और पीसीएस अधिकारी थोड़े कम योग्य हो जाएंगे तो फिर तो काम होगा ही नहीं। ये तो वैसा ही हो गया जैसे एक कार है, एक पहिया आपने एक एक बहुत बड़ी कंपनी का लगा दिया, डनलप का लगा दिया, और दूसरा पहिया आपने लोकल कर दिया और उसमें हवा भी डाल, आ, कम डाल दी, तो क्या इससे आपका वाहन सही चल पाएगा? जी नहीं। तो अब सीधे सीधे आप ये समझो कि अब वो वही दिन आने वाले हैं। शिक्षा, खास करके कोविड के समय में आपने देखा होगा कि एक गुणात्मक परिवर्तन आ गया है शिक्षा की पद्धति में। ये 2020 का युग अगर आपदा का युग था तो संभावनाओं का भी समय था ये। तो अगर इस संभावनाओं को देखोगे आप तो बिल्कुल पढ़ाई के नजरिए में चेंज लाना है आपने। इसके पहले भले ही आप अलग-अलग तैयारियां करते होगे, लेकिन अब ये परिवर्तन का दौर है। जो ये परिवर्तन पकड़ लेगा 100% उसका सिलेक्शन होगा, इस बात को मैं दावे से आपको बता सकता हूं, ठीक है। और अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस रखना है, है ना। जैसे बाहुबली मूवी में हमारे जो प्रभास हैं वो क्या कह रहे हैं कि डर को हरा दोगे तो ही, जब मृत्यु को जीत लोगे तो यही तुम्हारे साहस का परिचायक होगा। जब तुम डर जाते हो ना, अधिकांशतः बच्चे डर जाते हैं, यूपीएससी का नाम सुनते ही सोचते हैं कि कोई बहुत बड़ी चीज है, हमारे ही बीच से, आप ही के बीच से कुछ बच्चे निकालते हैं ना इसे। और कई सारे ऐसे बच्चों को मैं जानता हूं जिनकी जिनकी सिक्स तक उन्होंने कभी अंग्रेजी नहीं पढ़ी और वो ताल ठोक के चुनौती देके ये कहते हैं कि ये मेरी सीमाओं में है, और वो टॉपर बन के निकलते हैं। और कई बार वो अन्य मीडियम के बच्चों को भी पीछे कर देते हैं। तो आपके अंदर वो साहस, वो ऊर्जा का संचार करना होगा। तो आओ आप सिलेबस की बात करते हैं, और मेरे साथ आप रहोगे तो आप ऐसे मोटिवेटेड रहोगे, हाईली मोटिवेटेड। मेरे साथ पढ़ो, मेरे साथ जानकारियां लो। और आप जरा देखोगे बहुत सारे लेक्चर्स मेरे होंगे भी यूट्यूब पे, you can check it, subject के ऊपर भी होंगे, तो आप चेक कर सकते हो कि वो किस गुणवत्ता के लेक्चर हैं। आप उन उन लेक्चर्स की तुलना किसी भी कंटेंट से कर सकते हो, तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि हम किस लेंथ पे पढ़ाई करते हैं, ठीक है। अब मैंने कहा कि आपको कुछ नहीं करना है, जैसे कार्ल मार्क्स है। अब कार्ल मार्क्स को अगर आप लिखना चाहते हो तो बस एक काम करना है। आपको क्या काम करना होगा, आपको सबको पता है कि कार्ल मार्क्स इसकी बात करते हैं कि क्लास स्ट्रगल की, कि जहां जहां कहीं कोई रिच होगा, देखो दुनिया का हर एक समाज में कभी कोई धनी व्यक्ति होता है, कहीं कोई गरीब व्यक्ति होता है, और दोनों में हमेशा एक स्ट्रगल चलता रहता है।
इसको कार्ल मार्क्स कहते हैं वर्ग संघर्ष। अगर मान लो आपने वर्ग संघर्ष यूपीएससी के लिए लिखना है, देखो मेरी बात समझना ध्यान से, what I am trying to say, अगर आप कार्ल मार्क्स यूपीएससी के लिए लिख रहे हो तो आप पूरे देश को संदर्भ में लेकर चलोगे, और अगर कार्ल मार्क्स आप बिहार और यूपी के लिए लिख रहे हो तो थोड़ा सा वहां पे पॉइंट्स हम बढ़ा देते हैं। जैसे अगर मैं कहूं कि वर्ग संघर्ष का मतलब यह है कि गरीब और अमीर के हित हमेशा टकराएंगे, क्योंकि अमीर और अमीर होना चाहेगा और गरीब और गरीब होना चाहेगा, चाहेगा तो नहीं लेकिन परिस्थितियां ऐसी हो जाती हैं क्योंकि वो बनता जाएगा गरीब और अमीर। जैसे अभी हाल ही में कोविड में आपने देखा कि जो दुनिया के सबसे अमीर लोग थे एकदम और अमीर होते चले गए और गरीब तो और गरीब होता चला गया, चाहे चाहे ना चाहे। तो इस बात को आप बताओगे कि कार्ल मार्क्स की जो वर्ग संघर्ष की सिद्धांत है वो जितनी कारगर पूरे देश में है उतना ही बिहार में भी दिखी है। जब हजारों माइग्रेंट्स, हजारों जो अप्रवासी मजदूर थे, जब उन परिस्थितियों में घर लौटे तो कहीं ना कहीं कार्ल मार्क्स की थियरी को प्रूफ कर गया ये कि वर्ग संघर्ष हमेशा रहता है। जो धनी लोग थे, जो संपन्नशील लोग थे, उनको कोविड में कोई प्रभाव नहीं हुआ, लेकिन इनके जीवन के ऊपर संकट आ गया। तो थोड़ा सा ये वाली लाइन अगर आप जोड़ के अंडरलाइन कर दोगे ना तो अपने आप नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो हमें पढ़ने के तरीके में बस थोड़ा सा अंतर लाना है, बाकी सब वैसे ही रहेगा। अगर मैं आपको कहूं कि कौटिल्य या चाणक्य, तो अगर चाणक्य हैं तो आपको ये समझना होगा कि चाणक्य केवल मगध के ही नहीं है, चाणक्य केवल तक्षशिला के ही नहीं है, चाणक्य इस संपूर्ण भारत की विचारधारा को प्रतिबिंबित करते हैं। Ideas of Kautilya completely replicating beliefs, culture, ideology, intent of Indian ideology. तो जब हम इसको चाणक्य वाली टॉपिक को पढ़ रहे हैं तो ये इतिहास में भी महत्वपूर्ण है। अब जब हम थिंकर के रूप में पढ़ रहे हैं तो हमें इनके बृहद संदर्भों को देखना होगा और वर्तमान से तुलना करनी होगी। चाणक्य की तुलना मैकियावेली से करनी होगी, चाणक्य की तुलना वर्तमान संदर्भों से करनी होगी, उस डोनाल्ड ट्रंप से करनी होगी जो अमेरिका में अभी-अभी वो शासन साम्राज्य छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। हमें वर्तमान परिस्थितियों से करना होगा। आज, आज अगर आप अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को देखो, हमेशा कहा करते थे कौटिल्य कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। अगर मैं इस बात को कहूं तो अगर आपको पाकिस्तान को साधना है, अगर आपको भारत को पाकिस्तान को रोकना है, अगर चीन को रोकना है, तो हमें अफगानिस्तान के साथ दोस्ती करनी होगी, हमें रूस के साथ दोस्ती करनी होगी, हमें अमेरिका के साथ करनी होगी। तो क्या ये चाणक्य के सिद्धांतों का ही प्रकटीकरण नहीं है? We are trying to make a good relation with America to contain China. We are trying to make sure a good relation with Afghanistan to control Pakistan.
This is the basic ideology you have to produce. ये है अंकों को पाने का तरीका और बड़ा रोचक हो जाता है। जब जब हम पढ़ेंगे तो इस सिलेबस में जितनी भी ऐसी बातें हैं, लगभग लगभग सभी इश्यूज के ऊपर हम एक ऐसा कंटेंट डेवलप करेंगे जो वर्तमान संदर्भों को जोड़ देता है। क्या आपको नहीं लगता है कि आपकी रुचि बढ़ाने में ज़्यादा कारगर होगा? क्या आपको नहीं लगता है कि ये इंटरेस्ट अगर बढ़ गया तो अपने आप आप संदर्भ को समझ जाओगे and you will produce a best answer writing. और ये सारा कुछ समझ का ही तो खेल है। समझदारी से अगर आपने सिलेबस को देखा और अगर उसमें रुचि क्रिएट कर ली, अगर आपने उसमें डायनामिक्स पक्षों को जोड़ दिया तो अपने आप अंक आ गए, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं थी। और एक और बात है, जब हम सिलेबस का ये तो अब लोग कहते हैं कि ये बड़ा स्टैग्नेंट हिस्सा हिस्सा है, बहुत ही स्थिर हिस्सा है, इसमें कुछ नया लिख ही नहीं सकते, सिलेबस बहुत बड़ा है। मैं आपको बता दूं कि एथिक्स का पेपर, नीति शास्त्र का पेपर जो आजकल यूपी पीसीएस में पूछा जाता है, यूपीएससी में पूछा जाता है, और मैं इस बात के लिए पूरा ही आशान्वित हूं कि बहुत जल्दी बीपीएससी के मेंस के सिलेबस में भी आएगा, क्योंकि नीति शास्त्र का विषय आज के दौर की सबसे बड़ी चर्चा है। बढ़ता हुआ भ्रष्टाचार, बढ़ती हुई समस्याएं, क्या लोक प्रशासकों के अंदर में नीतिगत गुण होने चाहिए? Is there any requirement of any kind of ethical characteristics among our civil servants? तो बिल्कुल तय बात है कि एथिक्स का मसला जुड़ेगा, और अगर एथिक्स का मसला जुड़ गया तो आपको ये सारे थिंकर्स पढ़ने ही पड़ेंगे। अगर पहले से ही आपने पढ़ रखे हैं तो क्या आपको एडवांटेज नहीं मिलेगा? तो आपका सिलेबस अपने आप अंकदायी हो गया, आपका बोझ हट गया मन का कि कल की डेट में अगर आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप अन्य एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं जहां एथिक्स नहीं भी है, यूपी यूपीपीएससी में और फिर यूपीएससी में तो एथिक्स है ही, आपको बीपीएससी में भी यहाँ पे एडवांटेज मिलेगा। तो हम एक ऐसे मॉड्यूल के ऊपर काम कर रहे हैं कि पढ़ें एक बार और रिजल्ट आए कई बार, ठीक है। आपने इसीलिए देखा होगा कि एक बच्चा जो यूपीएससी में सेलेक्ट हो रहा है वही बच्चा बीपीएससी में भी सेलेक्ट हो रहा है और वही बच्चा यूपीपीसीएस में भी सेलेक्ट हो रहा है। पिछले चार पांच साल का आप ट्रेंड उठा के देख लो तो जैसा होता है ना कि सत्यम किम प्रमाणम, तो evidence are so many, you can check it. This is the fact check, this is the homework for you, kindly check it. अब हम जरा अगले हिस्से की ओर चलते हैं, क्योंकि हम बस एक देखो सिलेबस सबके पास उपलब्ध है, बस मैं बता रहा हूं कि पढ़ने का तरीका क्या होगा, ठीक है। जरा हम अगले पोर्शन की ओर चलते हैं और इस पोर्शन को हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं आ, इसमें <clears throat> इसमें कई सारी बातें दी गई हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है कि नेचर ऑफ मॉडर्न स्टेट, जैसे सॉवरेंटी क्या है, जैसे पूछा गया कि सॉवरेंटी क्या है, पूछा गया हमसे कि संप्रभुता क्या है, पूछा गया कि हमारे लिए अथॉरिटी पावर का क्या मतलब है, हमारे अधिकार क्या है, हमारी स्वतंत्रता क्या है, क्या हमारे संविधान में ये सारी बातें नहीं लिखी हैं?
हमारा प्रियम्बल ही यहीं से स्टार्ट होता है। अगर आप पॉलिटी के सेक्शन को देखो जीएस के पोर्शन में, तो आप बहुत इजीली इस बात को देखोगे कि जीएस के सेक्शन में सॉवरेंटी, संप्रभुता, पावर, अथॉरिटी, इन सब की चर्चा की गई है ना। अगर आप इन संदर्भों को अच्छे से समझ ले गए तो अपने आप आपको जो जीएस का पॉलिटी सेक्शन है ना, अपने आप आपको यहाँ पे अंक प्रदान करने की स्थिति में आ जाओगे, है ना। तो ये एक ऐसा सिलेबस है जो आपके जीएस से भी बहुत मिलता जुलता दिखाई दे रहा है। एथिक्स वहां पे पोर्शन ये मिल रहा है, ये जीएस के पॉलिटी से मैच अप कर गया। अगर मैं क्विकली यहाँ पे आऊं, अगर क्विकली मैं इस मुद्दे के ऊपर आऊं, तो देखो भारत के विशेष संदर्भ में सरकार और राजनीति। अब जरा देखो यहाँ पे देखना कि स्पेशल रेफरेंस ऑफ इंडिया, यहाँ पे आप ध्यान से देखें, और भारत की मैं गवर्नमेंट और पॉलिटिक्स की बात कर रहा हूं। I am talking about Indian government and politics, and we we have shortage of time, that's why I am not completely translating all these issues, क्योंकि समय की थोड़ी कमी है और हम इसमें uh, एक बस एक संरचनात्मक पक्ष पे चर्चा कर रहे हैं, स्ट्रक्चर पे। लेकिन जनरली जब मैं लेक्चर देता हूं तो उसमें हम दोनों को मिश्रित करके चलते हैं, प्रॉपर तरीके से उसकी आंसर राइटिंग करते हैं, उसको ट्रांसलेट करते हैं चीज़ों को। तो जब हमारे पास नोट्स जो होंगे या जो भी हम लेक्चर लेंगे तो वो दोनों भाषाओं में होंगे, तो आपको बड़ा एक बेहतरीन समझ आएगी। अब मैं जरा इसकी बात करूं तो जब मैं ये बात करता हूं कि approaches to the study of comparative politics, तो जब मैं इसकी बात करता हूं जरा ध्यान से देखना, क्या आपको संसद नहीं पढ़ना है, क्या आपको लेजिस्लेचर नहीं पढ़ना है, क्या आपको एग्जीक्यूटिव या सरकार नहीं पढ़ना है, क्या आपको पॉलिटिकल पार्टीज नहीं पढ़नी है, न्यायपालिका नहीं पढ़ना है जीएस में, क्या दबाव समूह नहीं पढ़ने हैं, क्या पार्टी नहीं पढ़ना है, ये सारा कुछ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन नहीं पढ़ना है, मॉडर्नाइजेशन नहीं पढ़ना है, है ना। तो अगर मैं कहूं कि कम्युनिकेशन नहीं पढ़ना है तो सारा कुछ तो है ही, जीएस का ही तो हिस्सा है। अगर आप भारत की संविधान देखो और अगर भारत की राजनीतिक व्यवस्था देखो तो आपका अगर यूपीएससी दे रहे हो तो वहां भी पेपर टू है, अगर आप यूपी दे रहे हो तो वहां भी पेपर टू है, और अगर आप बीपीएससी दे रहे हो तो वहां भी पेपर टू है। लगभग लगभग समान मुद्दे हैं। और हम आगे चल के अपने अगले क्लासेस में देखेंगे कि हम एक तुलनात्मक प्रश्नों के ऊपर भी चर्चा करेंगे। वी विल डिस्कस कि this question is asked in UP, UPSC. Generally मैं पढ़ाते समय क्या करता हूं कि प्रश्नों को तुलनात्मक तरीके से समीक्षा करता हूं। जैसे यूपी में पहले तो मैंने कई बार बच्चों को ऐसा देखा है कि वो पकड़ ही नहीं पाते कि कौन सा सवाल बीपीएससी का है, कौन सा यूपीपीसीएस का है, कौन सा यूपीएससी का है। इसका रीजन ये है कि आप क्यों नहीं पकड़ पा रहे हो, क्योंकि पिछले चार पांच साल से ट्रेंड ऐसा हो गया है कि यूपीएससी का सवाल यूपीपीसीएस में पूछा जा रहा है, यूपीपीसीएस का सवाल बीपीएससी में पूछा जा रहा है, बीपीएससी ने यूपीएससी का सवाल भी उठाने शुरू कर दिए हैं। तो हम एक प्रॉपर चैनलिंग करेंगे और सीधे प्रश्नों के माध्यम से बात करेंगे, है ना, जिससे कि हमें चीजें समझ में बेहतर तरीके से आए।
तो ये सारी बातें आपको पढ़नी है। और हाँ, लेकिन क्या अलग हो जाएगा, जैसे कह रहा है कि वेबर का नौकरशाही सिद्धांत पे आप चर्चा करिए, तो अब ये जीएस में नहीं है लेकिन आपकी समझ को बढ़ा देगा, है ना। जब अगर आपने अपने ऑप्शनल में इसको बेहतरीन तरीके से पढ़ा है तो जीएस में आप एकदम से सिकंदर वाला व्यवहार करोगे, है ना। अगर मैं कहूं समुद्रगुप्त तो ज्यादा अच्छा होगा, है ना, अपनी कॉपी पे बिल्कुल, क्योंकि अगर सिकंदर और समुद्रगुप्त की तुलना की जाए तो समुद्रगुप्त ज्यादा भारी पड़ते हैं। अगर हम मैकियावली और चाणक्य की तुलना करें तो चाणक्य ज्यादा भारी पड़ते हैं। तो आप अपनी कॉपी पे समुद्रगुप्त जैसा व्यवहार करोगे जो कभी कोई युद्ध हारे ही नहीं थे। तो इस बात को आप ध्यान देंगे। हम अगले सिलेबस की ओर बढ़ें तो बस मैं एक आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि हमारा सिलेबस लमसम कैसा है। तो अगर देखें भारत की राजनीतिक प्रणाली में, तो ये क्या मॉडर्न इंडिया का सेगमेंट नहीं है क्या? ये क्या भारत का जो इतिहास है हमारा, भारत, आधुनिक भारत का इतिहास, तो क्या हमारे जीएस का हिस्सा नहीं है क्या? आधुनिक भारत के इतिहास को देखोगे तो इसमें यही सब तो इश्यूज हैं। उपनिवेशवाद, जो आप पूरी कहानी पढ़ते हो ना कि अंग्रेजों का आगमन भारत में, colonialism in India, nationalism in India, फिर आधुनिक भारतीय सामाजिक और राजनीतिक विचारधारा, मतलब ये हो गया कि सोशल एंड पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, ये सारा कुछ, ये थिंकर्स क्या आप पढ़ते नहीं हो? राजा राम मोहन रॉय और दादा भाई नौरोजी और तिलक और Arvind, Iqbal, Jinnah, Gandhi, B R Ambedkar, M N Roy, Nehru, Jayaprakash Narayan, क्या आपने ये पढ़ा नहीं है? फर्क केवल इतना है कि आपने इनको थोड़ा कम अध्ययन किया है और political science इनकी व्यक्तित्व को पढ़ने का मौका देगा। ये कितनी अच्छी बात है कि जो चीज आप सतही तरीके से जान रहे थे अब उसको डेप्थ में जानोगे। और इस बात की मैं गारंटी ले रहा हूं कि अगर इन विचारों के साथ आप इंटरव्यू में गए, if you will appear in the interview then you will rock on the floor. एकदम 100% गारंटी है कि अगर ये सवाल आपके, इनके इनके केवल विचार आपके जहन में आ गए ना, तो कोई रोक ही नहीं सकता है आपको बेहतरीन मार्क्स पाने के लिए, ठीक है। तो हम इसके ऊपर बहुत डिटेल में चर्चा करेंगे। तो इनको बस आप सिलेबस देखो और सिलेबस देख के बताओ कि क्या जीएस का 80% 75% सेक्शन क्या political science से नहीं आ रहा है? आप खुद कहोगे कि बिल्कुल आ रहा है, आपको बड़ा आत्मीयता महसूस होगी। जस्ट चेक इट हियर. अगर आप भारत के संविधान की बात करो, जैसे अगर मैं कहूं फंडामेंटल राइट्स, भारतीय संविधान की बातें, या डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, या संघीय सरकार के बारे में, संसद, मंत्रिमंडल, न्यायालय और भारतीय संघवाद, केंद्र राज्य संबंध, राज्य राज्यपाल की भूमिका, सरकार की इसमें क्या भूमिका है, पंचायती राज। अगर आप बिहार का एग्जाम दे रहे हो तो बिहार का पंचायती राज, अगर आप यूपी का दे रहे हो तो पूरे देश का पंचायती राज, अगर आप यूपी का दे रहे हो तो यूपी का पंचायती राज, अगर यूपीएससी का दे रहे हो तो पूरे देश का पंचायती राज। तो व्यवस्थाएं तो वही है ना। क्या आपको जीएस में ये सब नहीं पढ़ना है? सवाल मेरा ये है कि क्या आपको जीएस में ये सब नहीं पढ़ना है? तो पढ़ना है तो सिद्ध तो हो गया कि लगभग 80% सिलेबस तो वही है political science का जो हम जीएस में पढ़ते हैं। तो क्या एक तीर से कई निशाने नहीं हो रहे हैं? आप तैयारी कर रहे हो यूपीएससी की, चाहे यूपीपीसीएस की, चाहे बीपीएससी की, चाहे जीएस की, सब तो मिल गया यहाँ पे। अब क्या चाहिए? इसको कहते हैं स्मार्ट स्टडी कि पढ़ोगे एक बार और काटोगे कई बार। जैसा नहीं होता है कि फसल बोई एक बार और लाभ कमा रहे हैं कई बार, तो हमारा काम खत्म हो गया। इसी को कहते हैं स्मार्ट सिलेक्शन। अब एक बात समझना, आपने देखा होगा कि आज के जितने भी टॉपर्स हैं या जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो लिमिटेड समय में अधिक आउटपुट देने की बात करते हैं, क्योंकि हमारे पास सबके पास 24 घंटे हैं, उसमें हमारे कई सारे कार्य हैं, अपने पर्सनल कार्य हैं, अपने प्रोफेशनल कार्य हैं। तो how to how to optimise your time, ये आज का सबसे बड़ा सवाल है कि आप अपने निश्चित समय में कितना बढ़िया आउटपुट निकाल सकते हो। ठीक है, अगर आपने 8 घंटे 6 घंटे पढ़ाई की तो उसमें आउटपुट कैसे आएगा? आउटपुट ऐसे आएगा कि मटेरियल कम से कम आपको पढ़ना पड़े और इंटरसेक्शन हो पाए, जीएस से मैचअप हो पाए, तो फिर देखो आपका काम आसान हो गया। पढ़ोगे एक बार और नंबर कई बार उठाओगे। इवन आप देखोगे कि एस्से वाले पॉइंट में भी आपको यहाँ से फायदा मिलेगा। अगर पंचायती राज के ऊपर एस्से आता ही है, राज्यपाल की भूमिका पे आता ही है, इंटरनेशनल रिलेशन पे आता ही है, भारत के सामाजिक मुद्दों के ऊपर आता ही है, तो you will get your issues. जैसे देखो रीजनलिज्म या लिंग्विस्टिक कन्फ्लिक्ट्स, या देखोगे कि in the Indian politics class and caste struggle, Bharat में वर्ग और जाति की भूमिका, सांप्रदायिकतावाद, कम्युनलिज्म भारत में क्या है, ये सब कुछ तो चल रहा है ना, राष्ट्रीय एकता की समस्याएं। अब ये बताओ कि आज अभी, अब मैं एक बात कह रहा हूं, अभी मैंने जब लेक्चर की शुरुआत की थी तो हमने किसान आंदोलन की बात की थी। अब जरा किसान आंदोलन की आप बात देखें तो recently farmers movement attracted attention of the world community, पूरी दुनिया के लोगों ने इसके ऊपर प्रतिक्रियाएं दी। तो कई बार हमने ये भी कहा कि कहीं ये मूवमेंट भटक तो नहीं रहा अपने उद्देश्यों से, कहीं किसान भाइयों के समर्थन करने वाले कहीं अपनी राजनीतिक बिसात तो नहीं बिछा रहे हैं, कहीं इसमें अन्य लोग तो नहीं आ गए। भारत में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो किसानों से न जुड़ा हो, भारत में कोई भी एक व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जो किसानों के योगदान को न मानता हो। लेकिन अगर कोई किसानों के आंदोलन के बीच में आके और हमारी राष्ट्रीय एकता को खंडित करे तो किसान भाइयों के साथ-साथ ये समझना कि हर इंसान खड़ा है, लेकिन इन राष्ट्रीय एकता को विखंडित करने वाले लोगों का हम जरूर विरोध करेंगे, हमारे किसान भी करेंगे, है ना, क्योंकि ये देश है और ये देश किससे बना है? हम ही लोगों से बना है। तो किसी भी बाहरी व्यक्ति को ये हक नहीं है कि हमारी राष्ट्रीय एकता को खंडित करे। क्या ये सिलेबस के हिस्से में आपको अच्छा नहीं लगेगा कि आप किसी भी वर्तमान घटना को जोड़ पाओ? अगर मैं इसी रोजगार के आंदोलन को जो अभी चल रहा है, लगातार सरकार के विरोध में ये हो रहा है कि भाई रोजगार दें, नीतियों में ट्रांसपेरेंसी लेके आएं, अगर मैं यहाँ पे कहूँ कि अगर आप युवाओं की ऊर्जा को साधोगे नहीं अगर देश में चौवन प्रतिशत युवा हैं और अगर उन युवाओं की ऊर्जा को अगर आपने केंद्रित नहीं किया तो क्या ये राष्ट्रीय एकता में बाधक नहीं होगा? तो सरकार को, समाज को, चाहे वो किसी भी वर्ग का व्यक्ति हो, चाहे वो कॉरपोरेट हो, चाहे सरकार का हिस्सा हो, चाहे समाज का हिस्सा हो, चाहे गांव का हिस्सा हो, चाहे हमारी परिवार का हिस्सा हो, उसको सोचना पड़ेगा कि हमारे देश का युवा अगर खाली बैठा रहा तो इस राष्ट्रीय एकता में सबसे बड़ी समस्या आ जाएगी। तो इसको सोचना पड़ेगा। तो क्या लग रहा है कि हम अपने सिलेबस को डायनामिक बना पा रहे हैं क्या? और इन्हीं सब इंटरेस्टिंग विषयों को हम क्या करते हैं, जोड़ते रहते हैं अपने सिलेबस में, तो अपने आप आपके अंक आने की संभावना बढ़ जाएगी। ठीक है, अब जरा देखो कि भारतीय लोकतंत्र पर प्रभाव क्या पड़ रहा है आर्थिक सामाजिक परिस्थितियों का। आज देखो कोविड की स्थिति में क्या भारत का लोकतंत्र, चुनौतियां तो बहुत थी, लेकिन क्या हम धीरे-धीरे निकलने में कामयाब हुए? हालांकि मैं ये नहीं कहूंगा कि हम पूर्ण रूप से सफल रहे, but during the COVID time we faced drastic economic condition. However, there were, uh, li-, limitations of the success of Indian government, but we registered a fantastic win against the COVID, uh, uh, situation. We, we bounced back, and right now India is leading producer of vaccine. Right now we are us-, using vaccine diplomacy. कमाल की बात है, जो भारत के ऊपर संदेह कर रहे थे लोग, हमने वैक्सीन डिप्लोमेसी करके और पूरी दुनिया को दंग कर दिया। हम अमेरिका को दवाइयां दे रहे हैं, हम वैक्सीन दे रहे हैं, दुनिया के कितने विकसित देशों ने भारत से वैक्सीन के ऑर्डर दिए हैं। तो अगर भारत के लोकतंत्र के ऊपर अगर इस कोविड की परिस्थिति का नकारात्मक प्रभाव पड़ा है तो सकारात्मक प्रभाव भी पड़ा है। भारत की प्रोफाइल में वृद्धि हुई है, हालांकि इसी बीच में कई सारी ऐसी घटनाएं रही हैं जिन्होंने लोकतंत्र के लिए खतरा भी उठाया। तो क्या अगर हम वर्तमान परिस्थितियों को जोड़ देंगे तो नंबर नहीं मिलेगा क्या? झारखंड, जैसे यहां लिखा है कि झारखंड आंदोलन के विशेष संदर्भ में, अगर आप मान लो जेपीएससी का एग्जाम दे रहे हो, अब मान लो कि अगर वहां पे पूछा जाए कि 2000 में अगर झारखंड बना तो क्या वहां पे जो अपेक्षाएं की गई थी 20 साल पहले कि झारखंड एक विकसित राज्य के रूप में उभरेगा, अपनी समस्याओं से निपटेगा, वो आज तक क्यों नहीं निपट पाया? तो अगर आपको पूरी व्यवस्था की जानकारी होगी, if you know well entire situation, then you will explain each and everything with a command. Clear हो रहा है? तो हम इसको आप देखो जरा कि क्या आपको ये सिलेबस मजेदार नहीं लग रहा है? क्या आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि ये पूरा ही डायनामिक सिलेबस है? आज की कोई घटना है, अगर आज के आज की घटना को अगर आपने तुरंत के तुरंत सिलेबस में जोड़ लिया आपने और अगर आंसर राइटिंग कर दी, तो किसी की हिम्मत नहीं है कि आपका नंबर काट ले। नंबर एग्जामिनर देगा नहीं, दावा ठोकना पड़ेगा। समझ रहे हो? किसी को नंबर मिलता नहीं है, छीनना पड़ता है, ये हिसाब किताब वो है। तो एग्जामिनर को मजबूर करो कि उन हजारों कॉपियों के बीच में आपकी कॉपी के ऊपर वो ध्यान दे, उन दावों के ऊपर वो सहमति जताए। और उसके लिए एक बात याद रखना, आपको यूनिक दिखना पड़ेगा।
आपको एक कमांडिंग पोजीशन में दिखना पड़ेगा और ये मैं सिखाऊंगा आपको कि कैसे करोगे, क्योंकि एक बात याद रखना, आज के समाज में एक भ्रम भी है। बहुत सारे लोग इसकी बात करते हैं कि we do not need any guidance. लोग कहते हैं कि मुझे जरूरत नहीं है, मैं घर बैठ के पढ़ लूंगा। बिल्कुल पढ़ लोगे, तभी तो हमारी ऑनलाइन एजुकेशन आजकल चल रही है। लेकिन मार्गदर्शक आपको चाहिए ही। दुनिया का कोई भी महान से महान व्यक्ति भी बिना मार्गदर्शक के काम नहीं करता है। जिनको आप अपना गुरु मानते हो ना, भगत सिंह के गुरु थे, अगर देखा जाए तो भगत सिंह के गुरु हैं लाला लाजपत राय। अगर मैं बात करूं सुभाष चंद्र बोस के गुरु हैं सी आर दास, महात्मा गांधी के गुरु हैं गोपाल कृष्ण गोखले। दुनिया में कोई ऐसा है ही नहीं, चाहे महान हो चाहे ना हो, आम हो चाहे खास हो, उसको एक मार्गदर्शक की जरूरत पड़ती है। तो यहां आपको गाइडेंस चाहिए होगा और यहां पे अगर वो गाइडेंस अगर आप मेरे से ले लोगे तो अपने आप आपका काम आसान हो गया। वर्षों का अनुभव और आपको अंक पाके अधिकारी बनाने का उद्देश्य पूरा हो जाएगा। हो सकता है कि आप अपने मार्ग में भटक रहे हो और मेरी उन जानकारियों से आप लाभान्वित हो जाओ जो इतने मतलब लगभग एक दशक का अनुभव, एक दशक से अधिक का अनुभव हो सकता है कि वो निचोड़ के रूप में आपको मिल जाए। तो अगर आप जैसे जैसे जुड़ोगे और जितना मुझे समझोगे, मेरे बहुत सारे लेक्चर्स यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, तो मैं आपसे कहूंगा कि एक बार आप लेक्चर्स देखेंगे, मुझे समझेंगे, अपने आप आपको पता लग जाएगा कि मेरी लेक्चर्स की क्वालिटी कैसी है, हम किस लेवल पे बात करते हैं। और मजा ना आए फिर कहना मेरे से, है ना, कमेंट बॉक्स में डाल देना कि सर मजा नहीं आया, ठीक है। तो चलो अब देखते हैं यहाँ पे। अब ये एक सेगमेंट है इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम का, तो यहाँ भी वही सब बातें हैं, वही इंग्लिश वाला पोर्शन है, नेशनलिज्म की बातें हैं और वही सब बातें जो मैं कह रहा था कि ये सब क्लास और कास्ट की बातें, वो हिंदी वाला पेज था और ये इंग्लिश वाला पेज है। तो we will discuss all these things in English as well as Hindi. So there is no problem to discuss all entire syllabus in this way because we have lack of time. That's why I am uh, not using uh, exactly uh, the translations, but we will discuss further and uh, हर एक सिलेबस के हर एक मुद्दे को डिस्कस करेंगे। चलो अब हमने देखा कि ये सेक्शन बी में देखोगे तो ये बेसिकली नेशनल हमारे इंटरेस्ट क्या है। अब क्विकली हम इसको देख लेते हैं और आप भी देखोगे कि ये पूरा हमारा नेशनल इंटरेस्ट क्या है, ये पार बैलेंस ऑफ पावर क्या है, राष्ट्रीय हित की विचारधारा क्या है, राष्ट्रीय शक्ति और तत्व क्या है, ये सारा कुछ जो है सॉवरेन स्टेट सिस्टम क्या होता है, पावर पॉलिटिक्स, नेशनल इंटरेस्ट क्या होता है, ये सारी चीजें हम देखेंगे, है ना, लगभग सारी चीजें हम देखेंगे। मैं एक आपको मजेदार बात बता रहा हूं, ये इतना डायनेमिक सिलेबस है। अभी तक जितने अभी हम जब पढ़ रहे थे राष्ट्रीय हित के बारे में, तो अभी अभी जितनी किताबों में लिखा है तो वहां पे राष्ट्रीय हित मतलब लिखा है कि भाई हमारे सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक हितों को ही हम राष्ट्रीय हित कह देते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक अच्छी परिभाषा दी है 2019 में, इतना डायनामिक सब्जेक्ट है। अब आज हम खड़े हैं 2021 के दिन में और 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय हित की परिभाषा को और ज्यादा एनलार्ज कर दिया। उन्होंने कहा कि जाति व्यवस्था देश के राष्ट्र हित में नहीं है। जाति व्यवस्था खत्म होगी, यही राष्ट्र हित में है। अगर आपने ये कॉपी में लिख दिया, किसी की हिम्मत नहीं है आपका नंबर काट ले, इस बात की गारंटी है। लेकिन क्या वो बातें आपको बताएगा कौन? इसके लिए चाहिए मार्गदर्शन। मार्गदर्शन आपको क्या करेगा, आपकी मेहनत को वन टेंथ पे लेके आएगा और उतनी ऊर्जा आप रिवीजन में लगाओगे, और जो लोग जितना रिवीजन कर पाते हैं उतना ही सिलेक्शन की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि आपकी मेहनत को एकदम रिड्यूस कर दें, इन द सेंस कि आपको भटकना ना पड़े, कोई मटेरियल ना पढ़ना पड़े। मैं जो आपको political science की जानकारी दूँगा, जितना चाहे वो एंड्रू हैवर्ट्स की किताब हो ग्लोबल पॉलिटिक्स की, चाहे वो ओपी गाबा की किताब हो भारतीय संदर्भों में वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर के लिए, या डेविड मलून की किताब हो कि इंडियन फॉरेन पॉलिसी के ऊपर, चाहे नेशनल राइटर हो चाहे इंटरनेशनल राइटर हो, मैं आपको सिखाऊँगा कि यहाँ पे स्कोर कैसे किया जाता है। इस बात की गारंटी है कि अगर आपने मेरे कथनों को ध्यान से देखा तो 60 से 70 परसेंट के बीच में ऑप्शनल में नंबर इंश्योर हो जाएँगे। और आजकल ऑप्शनल का बहुत महत्व है, आपको पता ही है। तो अगर मैं इन संदर्भों को देखूँ, अब देखो जरा विदेश नीति की बात करूँ मैं, अगर मैं इसकी बात करूँ फॉरेन पॉलिसी की, तो आप देखोगे कि फॉरेन पॉलिसी में भी एक बड़ा महत्वपूर्ण चीज दिखाई दे रहा है कि जैसे अगर मैं कहूँ कि बैलेंस ऑफ पावर दिखाई दे रहा है, या अगर मैं कहूँ कि सेपरेटिज्म जैसी चीजें दिखाई दे रही हैं, चीन की स्थिति दिखाई दे रही है, रूस के साथ हमारे संबंध दिखाई दे रहे हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग सिलेबस है। कोल्ड वॉर के बाद कैसी दुनिया बदली, कैसे कैसे तनाव बढ़े, कैसे हम अमेरिका के करीब आए, रूस के करीब आए, चीन आजकल क्यों इस तरीके का व्यवहार कर रहा है, गुट निरपेक्ष आंदोलन या नैम आंदोलन की प्रासंगिकता क्या है, क्या ये सब जीएस में नहीं पढ़ना है क्या? आप जो आईआर वाला सेक्शन पढ़ोगे यही सब तो है, सारा कुछ 100% आपके जीएस में है। ये पूरा देखो, एशियाई अफ्रीकी पुनरुत्थान, resurgence of Asian African community, ये सारा कुछ तो वही है। व्यापार से लेके ऊर्जा संसाधन से लेके प्राकृतिक संसाधन संसाधनों पे चर्चा, एवरीथिंग। अगर आप पूरे सिलेबस को देखो तो लगेगा कि इतना डायनामिक है कि इसमें आपको कोई संदेह ही नहीं रहेगा। ठीक है, अब जरा देखो आप इसको, ये वही इंग्लिश वाला वर्जन है। अब जरा देखो, आ, मैंने कहा कि क्षेत्रीय संगठन, जैसे आप मान लो कि सार्क जैसी तत्वों की भूमिका देखते हो, जैसे मैं कहूँ कि आसियान, आसियान, सार्क, ये सब पढ़ना नहीं है क्या आपको? आसियान, सार्क, ये सब कुछ पढ़ना है आपको? ये जितना भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है पढ़ना नहीं है क्या? डब्ल्यूटीओ या वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ, क्या आपको पढ़ना नहीं है क्या? ये सारी चीजें, यूएनओ, क्या ये जीएस में पढ़ना नहीं है क्या? सब कुछ तो है ये जीएस में। क्या लग रहा है? Hundred percent matching with GS. और वर्तमान घटनाक्रम, ये इतना डायनामिक सिलेबस है कि हर पल बदल रहा। और मैं आपको एक बात बता दूँ जितने स्थिर सब्जेक्ट होते हैं वहाँ नंबर कम मिलता है, क्योंकि एग्जामिनर ये जान रहा है कि अगर आपने मान लो जैसे कोई पुराना सब्जेक्ट हो जिसमें कोई बदलाव नहीं हो रहा है तो वहाँ पे कम नंबर मिलते हैं। political science में आप 70 परसेंट पचहत्तर परसेंट पा सकते हो। वही अगर कोई स्थिर सिलेबस होगा तो वहाँ पे आपको कम नंबर मिलने की संभावना होगी, क्योंकि वहाँ परिवर्तन नहीं हो रहा है, आप एग्जामिनर को अपना पोटेंशियल नहीं दिखा पाए, है ना। तो हम इसी के ऊपर काम करेंगे। ये सारा कुछ देखो, निरस्त्रीकरण या डिसआर्मामेंट की बातें, तीसरी दुनिया के साथ हमारे संबंध, राजनीतिक सिद्धांत, बाह्य हस्तक्षेप, सारा कुछ ये वही कुछ है। अगर आप देखोगे तो एवरीथिंग, परमाणु ऊर्जा की बातें दिख रही हैं, परमाणु ऊर्जा की बातें दिख रही हैं, ये जितना कुछ देखो आजकल न्यूक्लियर टेस्टिंग की बात हो रही है, है ना, तो ये सब हम देख रहे हैं। दक्षिण एशिया में संघर्ष की स्थिति है, क्या है, सहयोग है। पश्चिम एशिया में जैसे देखो आजकल हम इजराइल के साथ संबंध विकसित कर रहे हैं, आजकल पाकिस्तान के साथ हमारे संबंध तनावपूर्ण हुए हैं। अगर हम बात करें कि श्रीलंका के साथ हमारे संबंध थोड़े तनावपूर्ण हुए हैं, जैसे मालदीव्स के साथ भी हमारे संबंध तनावपूर्ण हुए हैं, क्या ये जीएस में पढ़ना नहीं है क्या? सारा कुछ तो पढ़ना है। महाशक्तियों के साथ संबंध देख लो, अमेरिका, रूस, चीन के साथ विदेश नीति में कैसे उतार चढ़ाव आए हैं। आज ही आजकल की घटनाओं में देखो डोकलाम की घटना, या अभी अभी आ, आ, देखा जाए तो आ, आ, इस आ, सिक्किम वाले क्षेत्र में, अरुणाचल वाले क्षेत्र में चीन की सक्रियता, तो ये सारे प्रश्न तो वही हैं जो हम जीएस में देखते हैं ना। तो अगर आप देखोगे तो ये पूरा ही पूरा सिलेबस एक डायनामिक अप्रोच के ऊपर खड़ा है। अब अंतिम बात यह है हमारी, अंतिम बात यह है कि अगर मैं आपको कहूं कि जिस हम पुराने मुद्दे पे आते हैं और ये बात समझो कि क्या हमने ये, ये बात आप देखेंगे कि क्या हमने इंटरेस्ट बनाने में कामयाबी हासिल की, क्या पूरे सिलेबस में इंटरेस्ट जनरेट हो रहा है, क्या जीएस से मैचिंग हो रहा है। तो मैं कहूंगा जीएस से लगभग 80% मैच कर रहा है हमारा सिलेबस PSIR का। इंटरेस्ट धुआंधार आ रहा है क्योंकि ये गतिशील सिलेबस है। आज कोई घटना घटेगी तो आपके सिलेबस का हिस्सा हो जाएगी, आपको करंट अफेयर्स पढ़ना ही है। ये पूरा सिलेबस करंट अफेयर ओरिएंटेड है जो आपको अधिकतम अंकों की गारंटी देता है। This will ensure maximum marks in the political science, ठीक है। अब देखो एकेडमिक बैकग्राउंड है तो ठीक है, नहीं है तो चिंता मत करो। और स्कोरिंग तो इतना होगा कि आप 60 से 70 परसेंट नंबर गारंटीड उठा लोगे अगर मेरे साथ आ गए तो आपके सालों साल बच जाएंगे। तो इसी अनुमान के साथ और इसी शुभेच्छाओं के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको मेरे साथ पढ़ना है तो ज़रूर ज्वाइन करें, और अगर आपको मेरे बारे में और जानकारी लेनी है, मेरे कुछ और लेक्चर्स लेने हैं, तो आप YouTube पे मेरी बहुत सारी लेक्चर्स हैं political science की, उसको देखें, समझें। आनंद प्रकाश IAS के नाम से आप सर्च करें, आपको बहुत सारे लेक्चर्स दिखाई देंगे। और एक बार गुणवत्ता देखें उन लेक्चर्स की, तुलना करें और मेरे साथ जुड़ें और अपने लक्ष्य को हम मिलजुल के पाते हैं, ठीक है। इन्हीं शुभेच्छाओं के साथ मैं फिर मिलता हूं आपसे अपने अगले क्लास में। तब तक धन्यवाद, नमस्कार।